नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। जैसा कि आपको पता है कि तीसरे चरण के काउंसलिंग की प्रक्रिया जो है वो चल रही है, सब जगह नियोजन हो रहा है, काउंसलिंग कराया जा रहा है, बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थियों को सेलेक्ट भी किया जा रहा है, बहुत सारी जगह पे सीटें भी खाली जा रही है, लेकिन फिर भी माननीय शिक्षा मंत्री जी का जो स्टेटमेंट है वो कायम है। शिक्षक शिक्षक भर्ती चयनित अभ्यर्थियों को दिया भरोसा, मंत्री बोले 25 फरवरी को ही नियुक्ति पत्र मिलेगा। यानी कि माननीय शिक्षा मंत्री जी की तरफ से ठान लिया गया है कि जितने भी बिहार के या बिहार से बाहर वालों के हैं, जिनका सिलेक्शन हो गया है, उनको हर हाल में 25 फरवरी को ही मिलेगा नियुक्ति पत्र। अब चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं, उसके बाद ये खबर को भी विस्तार से देखेंगे। यहाँ पे देखिए क्या कहा जा रहा है। यहाँ पे कहा जा रहा है, हर एक जिले का खबर हम आपको अप टू डेट देते रहेंगे। कहा जा रहा है कि कोईलवर प्रखंड के लिए निन्यानवे पद पर आठ हज़ार पाँच सौ संतानवे आवेदन 22 से 25 जनवरी तक होना था नियोजन। शिक्षक नियोजन पर ग्रहण, कोईलवर में काउंसलिंग रद्द, तरारी में भी हुई आपत्ति। इसका भी अप, अप टू डेट हम आपको जरूर देंगे। और यहाँ पे भी है, अब नए प्रखंड प्रमुख के पास जाएगी फाइल, तत्कालीन प्रमुख का नहीं हो सकता है हस्ताक्षर। तरारी के नियोजन स्थगन को प्रखंड प्रमुख ने दिया आवेदन। तो इसका भी अपडेट हम आपको जरूर देंगे, लेकिन इससे पहले इस खबर को विस्तार से देख लेते हैं। ये खबर दैनिक भास्कर में छापा गया है और पटना छप के आ रही है। माननीय शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने शिक्षक अभ्यर्थियों को एक बार फिर भरोसा दिया है कि परेशान न हो, समय पर नियुक्ति पत्र मिल जाएगी। पिछले तीन दिनों में नगर निकायों के 35 नियोजन इकाइयों में 460 पदों के लिए काउंसलिंग हुई, जिसमें 207 योग्य शिक्षक अभ्यर्थी चयनित हुए हैं। पारदर्शी तरीके से काउंसलिंग कराई जा रही है। मुख्यालय से प्राथमिक शिक्षा निदेशक रवि प्रकाश लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं। 22 से 25 जनवरी तक प्रखंड नियोजन इकाइयों की काउंसलिंग जिला मुख्यालय के काउंसलिंग केंद्र पर ही होगी। 28 फरवरी को लगभग 1200 पंचायत नियोजन इकाइयों की काउंसलिंग प्रखंड मुख्यालय स्तर के केंद्रों पर होगी। काउंसलिंग की वीडियोग्राफी कराई जा रही है। पिछले दो चरणों में अड़तीस हजार अभ्यर्थी चयनित हो चुके हैं। बाद में पंचायत चुनाव के कारण तीसरे चरण की काउंसलिंग कराने की अनुमति नहीं मिली। अब काउंसलिंग पूरा होने के बाद नियुक्ति पत्र देने की तिथि भी तय कर दी गई है। 25 फरवरी को सभी चयनित अभ्यर्थियों को एक साथ नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा, ताकि एक ही वैकेंसी से बहाल हो रहे शिक्षक बाद में नियुक्ति पत्र मिलने से जूनियर नहीं रह जाएंगे। यानी कि शिक्षा विभाग का एक बड़ा कदम है कि हम सबको एक समान नौकरी देंगे, सबको एक समान पेमेंट देंगे, अलग-अलग पेमेंट नहीं होगा किसी का। तो चलिए इस खबर को अब विस्तार से देखते हैं। वो खबर हमने आपको पटना का दिखाया, ऑल ओवर बिहार का दिखाया। अब स्पेशल आरा और कोईलवर के जो खबर आ रही है उस पर नज़र डाल लेते हैं। तो जो लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए, अन्यथा भावनाओं में बह जाइएगा और लाइक करना भूल जाइएगा। यहाँ पे देख लीजिए, ये भी खबर एजुकेशन रिपोर्टर के छप, छप, तरफ से छपके आ रही है। नव निर्वाचित पंचायत सरकार के गठन के साथ ही भोजपुर जिले में तृतीय चरण के शिक्षक नियोजन पर ग्रहण लग गया है। जी हाँ, बहाली अब अंतिम पड़ाव पर है और अगर किसी नियोजन इकाई पर या शिक्षक नियोजन पर ग्रहण लगता है तो सीधे अभ्यर्थियों को ही घाटा होगा, क्योंकि जितने अभ्यर्थियों का सिलेक्शन होगा उतने पंचायत नियोजन इकाइयों वाला होने वाला काउंसलिंग का कट ऑफ लो जाएगा। लेकिन यहाँ धीरे धीरे या तो काउंसलिंग रद्द कर दिया जा रहा है या ग्रहण लगते जा रहा है, और जब ग्रहण लगते जा रहा है तो कट ऑफ पूरा हाई होते जा रहा है। इस वजह से कोईलवर प्रखंड के लिए 22 से 25 जनवरी के बीच कक्षा 1 से 5 और कक्षा 6 से 8 तक के शिक्षक नियोजन की काउंसलिंग रद्द कर दी गई है। तरारी प्रखंड से भी आपत्ति आई है। नियोजन को लेकर जिस प्रकार खेला हो रहा है उससे इसका हाल पिछले पंचायत <clears throat> पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल की तरह ही होने की आशंका होने लगी है। ताज़ा प्रकरण कोईलवर नियोजन का है। यहाँ की काउंसलिंग रद्द कर दी गई है। यहाँ पाँच हजार सॉरी आठ हज़ार पाँच सौ संतानवे अभ्यर्थी हैं। काउंसलिंग रद्द होने का कारण शिक्षक नियोजन को लेकर तत्कालीन बीडीओ और तत्कालीन प्रखंड प्रमुख के बीच समन्वय नहीं होना बताया जा रहा है, यानी कि दोनों के बीच अच्छा बर्ताव नहीं है, शायद लड़ाई झगड़ा हो रहा होगा इस कारण से अब ये दोनों के बीच में घाटा अभ्यर्थियों को हो रहा है। कहा जा रहा है कि आपसी अनबन होने की वजह से कोईलवर की मेधा सूची पर हस्ताक्षर अब तक नहीं हो सकी। इस बीच बीडीओ का स्थानांतरण दूसरे जिले में हो गया है। इससे एनआईसी की वेबसाइट पर मेधा सूची का प्रकाशन नहीं हुआ। शिक्षक नियोजन के लिए पंद्रह दिन पहले ही एनआईसी की वेबसाइट पर मेधा सूची को अपलोड करना होता है, जो नहीं किया गया। मेधा सूची पर नियोजन अध्यक्ष, पूर्व प्रमुख, प्रखंड प्रमुख का अनुमोदन नहीं होने से मामला लटक गया है। इससे लगभग आठ हजार पाँच सौ संतानवे अभ्यर्थियों को शिक्षक बनने के अभी इंतजार करना पड़ेगा।
जिला शिक्षा पदाधिकारी प्रेमचंद ने बताया कि मेधा सूची अपलोड करने के लिए सभी को पत्राचार किया गया था, लेकिन कोईलवर नियोजन के लिए मेधा सूची अब तक अपलोड नहीं हुआ है। अब 22 से 25 फरवरी तक, सॉरी 25 जनवरी तक प्रखंड कोईलवर का नियोजन नहीं हो पाएगा। वर्ग 6 से 8 तक के लिए उनचालीस और वर्ग 1 से 5 के लिए 60 शिक्षकों का नियोजन करना था। इधर प्रखंड नियोजन इकाई के सचिव सह प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी कृष्ण कन्हैया प्रसाद ने बताया कि शिक्षक नियोजन के लिए मेधा सूची पर तत्कालीन प्रखंड प्रमुख का हस्ताक्षर नहीं था, इससे एनआईसी की वेबसाइट पर मेधा सूची अपलोड नहीं हो सका। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के कारण भी मेधा सूची का प्रकाशन टलता गया। इस संदर्भ में तेरह और सत्रह जनवरी को प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी कोईलवर को पत्र भेजकर नौ शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति की मांग की गई थी। हालांकि इस पर भी पहल नहीं किया गया। अब इधर दो खबर और है, वो देख लेते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि अब नए प्रखंड प्रमुख के पास जाएगी, तत्कालीन प्रमुख का नए प्रमुख का नहीं हो सका था हस्ताक्षर। कोईलवर के प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी अरुण प्रकाश ने बताया कि वर्ग वन से पाँच के लिए साठ और वर्ग पाँच से आठ के लिए उनचालीस रिक्तियां हैं, जिसके लिए आठ हज़ार पाँच सौ संतानवे आवेदन प्राप्त हुए। तत्कालीन प्रखंड प्रमुख अनीता देवी का मेधा सूची पर हस्ताक्षर नहीं हुआ है। पच्चीस जनवरी तक होने वाली नियोजन प्रक्रिया नहीं होने की स्थिति में अब नवनिर्वाचित प्रखंड प्रमुख के पास नियोजन की संचिका भेजी जाएगी, जिससे शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया हो सके। हालांकि तत्कालीन प्रखंड प्रमुख अनीता देवी का मोबाइल पर संपर्क नहीं होने के कारण उनका पक्ष नहीं मिला। इधर नए प्रखंड प्रमुख मनोज कुमार सिन्हा ने बताया कि शिक्षक नियोजन के मेधा सूची के प्रकाशन के संबंध में उन्हें लिखित और मौखिक कोई सूचना बीओ कोईलवर द्वारा नहीं दी गई। उन्हें नियोजन इकाई के सचिव द्वारा ऐसी सूचना मिली कि मेधा सूची पर पुराने <coughs> प्रमुख का हस्ताक्षर नहीं होने के कारण एनआईसी की वेबसाइट पर अपलोड नहीं किया जा सका। इधर कहा जा रहा है कि तरारी के नियोजन स्थगन को प्रखंड प्रमुख ने दिया आवेदन। तरारी प्रखंड की प्रमुख डेजी कुमारी ने प्रखंड स्तरीय नियोजन स्थगित करने के लिए जिला शिक्षा पदाधिकारी को लिखित आवेदन दिया है। आवेदन में लिखा है कि 22 जनवरी से शुरू होने वाले नियोजन पर तत्कालीन प्रमुख द्वारा हस्ताक्षर या अभी प्रमाणित किया गया है। मुझे अभी तक मेधा सूची को नहीं दिखाया गया है। जब तक मेरे द्वारा अंतिम मेधा सूची को नहीं दिखाया जाता तब तक नियोजन प्रक्रिया पूर्ण कराना सही प्रतीत नहीं होगा। 22 जनवरी से शुरू होने वाली नियोजन को अभी स्थगित किया जाए। गौरतलब हो कि वर्ग वन से पाँच के लिए पचहत्तर और वर्ग छः से आठ के लिए इकसठ पद पर नियोजन होना है। तो ये पूरा डिटेल हमने आपको दिया दोस्तों। और भी कुछ अपडेट आएगा बिहार शिक्षक नियोजन से रिलेटेड, कोई भी बड़ी खबर आएगा तो उसका भी नोटिफिकेशन हम आपको जरूर देंगे। फिलहाल ये वीडियो आपको कैसा लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे ही वीडियो न्यूज पाने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।